आइए मिलते हैं सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy चिकित्सा पद्धति के आविष्कारक Dr. Arpit Chopra Jain से, जिन्हें इस चिकित्सा पद्धति के आविष्कार के लिए लगातार दो बार एक्सीलेंस अवार्ड सहित कई अन्य अवार्ड से सम्मानित किया गया है, और जानते हैं उनसे modern homeopathy दवाइयों के migraine पर असर के बारे में।
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Arpit Chopra Jain, MD homeopathy and director of Aarogya super speciality modern homeopathy clinic Indore and working as critical and surgical disease specialist as a modern homeopath. दोस्तों, आज आपने कहानी सुनी मिसेस किरण शर्मा जी की, जो कि इंदौर मध्य प्रदेश की रहने वाली हैं, जो कि पिछले 12 वर्ष से migraine से पीड़ित थी। और 12 वर्षों से migraine से पीड़ित होने का मतलब है कि पेशेंट एक ऐसी लाइलाज बीमारी से ग्रसित है जिसका दुनिया में अभी तक कोई इलाज नहीं बताया गया है। और मेरे हिसाब से ये दुनिया का आज के डेट में सबसे बड़ा सर दर्द है, क्योंकि migraine वैसे भी लाइलाज और सबसे बड़ा बिना कारण का सर दर्द। जी हाँ दोस्तों, बिना कारण का सर दर्द, इसका मतलब ये है कि इस तरीके के पेशेंट्स को हम जितनी भी जांचें करा लें उसमें कुछ भी नहीं निकलता, और फिर भी पेशेंट बताता है कि मुझे इतना पेन है, इतना तकलीफ में रहता है। तो कहीं ना कहीं migraine की जो पीड़ा है वो एक पेशेंट ही अपने आप को बयां करके बता पाता है। तो कहीं ना कहीं मेडिकल साइंस में जब इसकी पुष्टि नहीं हो पाती है और जब ये समझ में आ जाता है कि कुछ भी संभव नहीं दिख रहा है, कुछ भी तरीके से साबित नहीं हो पा रहा है और पेशेंट कंटिन्यू पेन की चूंकि कंप्लेंट करता है, तो इसे हम कंटिन्यू जो पेन का जो तरीका है इसको हम migraine की श्रेणी में रख पाते हैं। और इसी कारण से ये दुनिया में लाइलाज माना जाता है। और ज़्यादातर दुनिया का जितना भी migraine का ट्रीटमेंट है अभी तक वो केवल एंटी इंफ्लामेटरी दवाइयाँ, केवल पेन किलर्स दवाइयों के थ्रू, मेडिसिन के माध्यम से, किसी भी तरीके से स्टेरॉइड के माध्यम से या कुछ भी तरीके से सपोर्टिंग ट्रीटमेंट के रूप में दिया जाता है, जिसका आधार ये रहता है कि किसी भी तरीके से जो पर्टिकुलर उस टाइम का migraine का जो पेन का जो ऑरा उठता है उसको हम सेटल कर लें। लेकिन दोस्तों, ये बहुत ही बड़ा दुर्भाग्य है कि ये इसके बावजूद भी रिकरेंस होने की प्रवृत्ति नहीं रुक पाती और जब तक उस पेशेंट को मेडिसिन का असर होता है वो पेन कहीं ना कहीं सेटल हो जाता है, लेकिन 2 या 4 दिन में या जिस भी तरीके से उसका बॉडी रिस्पॉन्स होता है फिर से उन ट्रिगर फैक्टर के कारण migraine फिर से रिपीट होने लग जाता है और धीरे-धीरे एक पेशेंट को इसकी एक आदत सी हो जाती है और फिर धीरे-धीरे ये जो समय है निकलता जाता है। और करीब जिस तरीके के पेशेंट मेरे कैरियर में मुझे देखने में आए कि migraine में जो एक्यूट अवस्था के migraine से लेकर तीस-तीस साल तक के migraine के पेशेंट्स जो इस तरीके की बीमारी से पीड़ित थे, उन्होंने अपने आप को आकर हमारे क्लिनिक पे आज तक दिखाया हुआ है। और लगभग migraine के बारे में बात करें तो migraine चूंकि एक ऐसी न्यूरोलॉजिकल क्रॉनिक बीमारी जिसमें हम कह सकते हैं कि व्यक्ति को किसी भी ट्रिगर फैक्टर, चाहे वो स्ट्रेस के कारण हो, एक्सरसाइज के कारण हो, कोई लाइट सेंसिटिविटी के कारण हो सकता है, हो सकता है कि कोई फूड एलर्जी के कारण हो सकता है, या हो सकता है कि उसकी जो तनाव लेने की क्षमता है, काम करने की जो क्षमता है, उसमें उसके किसी प्रकार के ऑब्स्ट्रक्शन का जो विरोध का या किसी प्रकार का ऑब्स्टेकल का जो उसके ऊपर जो मानसिक रूप से असर होता है, सामाजिक रूप से किसी प्रकार की हीनता का असर, या हो सकता है कि कोई हार्मोनल चेंजेस, या हो सकता है कि किसी प्रकार की जेनेटिक हिस्ट्री के कारण भी migraine ट्रिगर हो सकता है, या फिर कह सकते हैं कि किसी प्रकार की दवाइयों का साइड इफेक्ट या फिर लॉन्ग टाइम का कोई क्रॉनिक एडिक्शन की प्रॉब्लम के कारण भी लॉन्ग टाइम का migraine किसी न किसी पेशेंट को सफर होने के लिए मजबूर कर सकता है। तो दोस्तों, इस तरीके के किसी भी कारण से अगर migraine का जो ट्रिगर फैक्टर है अगर वो किसी पेशेंट को सेंसिटिविटी के कारण अगर अटैक करता है तो जो migraine के पेशेंट होते हैं वो काफी सेंसिटिव पेशेंट माने जाते हैं, क्योंकि ज्यादातर ऐसे पेशेंट जो दुनिया में किसी भी ट्रिगर फैक्टर से जिनको न्यूरोलॉजिकल इंपेयरमेंट का सामना करना पड़े तो उनके जो न्यूरोसेंसरी फैक्टर के जो डिटीरियोरेशन के कारण migraine का जो पेन है उन्हें ट्रिगर करता है और ये एक ऐसा तीव्र दर्द होता है जो पूरी तरीके से वेगस नर्व की सप्लाई को भी डिस्टर्ब करता है और न्यूरो सेंसरी लॉस, कहीं ना कहीं ऑडिटरी लॉस या हो सकता है विजुअल लॉस के रूप में भी साथ में कोरिलेट कर सकता है। और इसका ये असर जब आगे बढ़ता है, हमारे शरीर के मेटाबॉलिज्म पे पड़ता है इस ऑरा का, तो ये जो ट्रिगर है कहीं ना कहीं वेगस नर्व की सप्लाई को जो डिफेक्ट करता है और जब इसका जो असर पैनिक लेवल पे बहुत आगे बढ़ जाता है तो एक तरीके से नोजिया या वॉमिटिंग, या कह सकते हैं कि क्लासिकल migraine की अगर हम श्रेणी में समझें तो वॉमिटिंग के थ्रू इस तरीके का पेन को रिलीफ मिलता है, तो पेशेंट अंत में वॉमिटिंग करके इस तरीके के पेन से अपने आप को मुक्त कर पाता है। तो दोस्तों, ये एक ऐसी बीमारी जिसमें स्टार्ट होता है किसी भी ट्रिगर फैक्टर से, जैसे हो सकता है कि अगर हम चार पेशेंट के बारे में बात करें तो सबका अपना अपना बॉडी रिस्पॉन्स होता है, सबकी अपनी अपनी सेंसिटिविटी लेवल होती है। और किसी सामान्य आदमी के बारे में बात करें तो हो सकता है कि कोई चार लोग अगर एक जगह खड़े हैं तो हो सकता है कि उसमें से दो जो इंसान हैं वो उस तरीके की परिस्थिति में अपने आप को पूरी तरीके से ढाल लें या उन्हें कोई तकलीफ ना हो, पर हो सकता है कि तीसरा पेशेंट जो ज्यादा सेंसिटिव है उसको उसकी सेंसिटिविटी के हिसाब से migraine का ट्रिगर हो सकता है कि थोड़ा जल्दी हो, और एक पेशेंट ऐसा हो सकता है जिसमें migraine की सेंसिटिविटी के हिसाब से उसको वो ट्रिगर कुछ समय बाद हो। तो इस तरीके से सबका लेवल अपना अपना हो सकता है, उसी तरीके से पेन की सीविरिटी का लेवल अपना अपना हो सकता है, उसी तरीके से कह सकते हैं कि migraine का जो ड्यूरेशन है यह कह सकते हैं कि किसी किसी पेशेंट को चार घंटे का migraine का एपिसोड आ सकता है जो उल्टी के सेटलमेंट के साथ पूरी तरीके से ठीक हो पाता है। कभी-कभी ये जब migraine आगे बढ़ता है तो मेडिकली तीन दिन तक का भी migraine एक साथ पाया जा सकता है। और इस तरीके से महीने में तीन या चार एपिसोड, तीन तीन दिन के एपिसोड, या कह सकते हैं कि कुछ अत्यधिक जो तीव्र अवस्था वाले पेशेंट्स होते हैं उनको ये महीने में आठ से पंद्रह बार की अवस्था में भी लगभग एक या दो दिन के गैप में लगातार ट्रिगर होने के लिए मजबूर भी कर सकता है। तो दोस्तों, इस तरीके से काफी सारे पेशेंट्स के अगर हम बात करें कि migraine की जो इलाज के लिए modern homeopathy ट्रीटमेंट में जिन्होंने हमारे से ट्रीटमेंट लिया, उसका मुख्य उद्देश्य यह था कि हम लोग modern homeopathy super speciality concept treatment से migraine के इलाज को हम आपको दबाने की बजाय हम आपको ठीक करने के लिए, आपके बॉडी रिस्पॉन्स को एक्टिव करने के लिए, न्यूरोलॉजिकल बेटरमेंट देने के लिए देते हैं। और कहीं ना कहीं ये जो हमारा ट्रीटमेंट का तरीका है ये इस बीमारी का आज के डेट में किसी चमत्कार या वरदान से कम ट्रीटमेंट साबित नहीं हुआ है। इस बात की पुष्टि करीब तीन हजार से जो ज्यादा पेशेंट्स के डेटा जो हमने अलग-अलग कैटेगरी में modern homeopathy के माध्यम से जो प्रोवाइड किए हैं, चाहे वो कैंसर का केस हो, किडनी फेलियर का केस हो, कोमेटोस पेशेंट के केस हो, हॉस्पिटल कैटेगरी में जो क्रिटिकल पेशेंट्स के केस हैं, सर्जिकल कैटेगरी के केस हैं, ऑटो इम्यून बीमारियों के केस हैं या एक तरीके से लाइफ स्टाइल प्रॉब्लम, चाहे वो blood pressure, diabetes, cancer, thyroid और migraine या एपिलेप्सी जैसा लाइफ स्टाइल प्रॉब्लम जिसमें जीवन भर दवा लेने के लिए प्रतिकूलता के बारे में बताया गया है, तो इस तरीके के पेशेंट्स के लिए modern homeopathy आज के डेट में एक चमत्कार के रूप में साबित हुआ है। और अगर हम migraine के बारे में बात करें तो migraine में जो इलाज है वो पूरी तरीके से modern homeopathy आपके रिस्पॉन्स को बढ़ाती है। हम परिस्थितियों को नहीं बदल सकते, हम ये नहीं कह सकते कि आप ये मत खाइए, हम ये नहीं कह सकते आप यहां मत जाइए, हम ये नहीं कह सकते कि आप दुनिया में हर जगह आपको वो स्थिति का सामना करने के लिए जरूरी नहीं है कि ऐसा मौका मिले जो हर तरीके से आपके लिए कंफर्टेबल हो। हो सकता है कि आपको आपकी परिस्थिति के विपरीत जाकर आपको वहां पर खड़ा होना पड़े, उन स्थितियों का सामना करना पड़े और कहीं ना कहीं आपको उस परिस्थिति में अपने आप को ढालने की भी जरूरत पड़ सकती है। क्योंकि आज के डेट में जो इंसान का सामाजिक परिवेश है, मानसिक परिवेश है, एक तरीके से पारिवारिक जो उसकी भूमिका है या कार्य करने की जो क्षमता है, उसके काफी सारे चीजों से रिलेट होता है। और तब जाकर किसी इंसान को जब इतने सारी जगह पे खड़े होने की जरूरत होती है और उसका migraine का पेन अगर उससे सेंसिटिविटी के कारण अगर उसको तकलीफ दे तो कहीं ना कहीं उसके लिए ये एक बहुत बड़ा दिक्कत साबित होता है। तो दोस्तों, इस modern homeopathy के ट्रीटमेंट से जिस तरीके से मिसेस किरण शर्मा जी ने केवल पांच दिन के ट्रीटमेंट से पचास परसेंट आराम पाया और केवल पंद्रह दिन के ट्रीटमेंट से उन्होंने लगभग इस migraine को पूरी तरीके से खत्म किया। और आज भी दो हज़ार सात का जो migraine है, जो बारह साल तक उन्हें तकलीफ दे रहा था, उन्होंने काफी सारा एलोपैथिक ट्रीटमेंट लिया, काफी सारे घरेलू नुस्खे भी किए, किसी भी तरीके से इस migraine की जो बीमारी है उसको वो जड़ से समाप्त कर सके, लेकिन दोस्तों ऐसा कहीं नहीं हो पाया। और आखिरी में उन्होंने super speciality modern homeopathic treatment का फायदा लिया और केवल पंद्रह दिन के ट्रीटमेंट से उन्होंने modern homeopathy से अपनी इस बीमारी पर पूरी तरीके से विजय प्राप्त की। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से ये क्लियर मैसेज कि migraine जैसी बिना कारण की सर दर्द की बीमारी के लिए आप अपना आगे का जीवन ना खराब करें। एक तरीके से आपका जो कार्य करने की जो क्षमता है, आपकी जो भी पारिवारिक जवाबदारी है, उसको आप पूरी तरीके से संपन्न कर सकें। इसी उम्मीद के साथ अगर आपको लगता है कि migraine में जिस तरीके से काफी सारे पेशेंट ने अपना ट्रीटमेंट लेकर इस पर विजय प्राप्त की, अगर आपको लगता है कि किसी भी पेशेंट को तकलीफ है, आप इंदौर में आकर Aarogya super speciality modern homeopathy clinic, जो कि इंदौर में जंजीरवाला चौराहा New Palasia में स्थित है, आप आकर हमसे मिलें और आप फेस टू फेस अपनी कंसल्टेशन लेकर अपनी समस्या का समाधान लेवे। अगर किसी कारण से आप हमारे पास आने की स्थिति में नहीं है तो आप अपने रिपोर्ट्स या आपकी डिटेल्स को व्हाट्सएप के माध्यम या ईमेल के माध्यम से हमें प्रेषित कर दीजिए। और इसी भावना के साथ कि आप दुनिया में हमेशा स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हमेशा मुस्कुराते रहें, मैं doctor Arpit Chopra Jain, Aarogya super speciality modern homeopathy clinic, thank you, नमस्कार।